नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बिहार में 18 अप्रैल तक सभी शैक्षणिक संस्थान बंद। बिहार में गहराए कोरोना संकट को देखते हुए शुक्रवार शाम नीतीश सरकार ने कई बड़े आदेश जारी किए। राज्य में कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए सभी दुकानों को शाम सात बजे के बाद खोलने की अनुमति नहीं होगी। बता दें, ढाबा, रेस्टोरेंट और होटल पर यह नियम प्रभावी नहीं होगा। वहां भीड़ कम करने के लिए मात्र पच्चीस फीसद लोग ही जा सकेंगे। सभी धार्मिक प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन कमेटी की विशेष बैठक आयोजित की गई। मौसम विभाग के अनुसार रांची और आसपास के इलाके में 10 अप्रैल को बादल छाए रहेंगे। कहीं-कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। इसके साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा भी चलने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 11 अप्रैल से आकाश में हल्के व मध्यम दर्ज के बादल छाए रहेंगे, जबकि अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आने की संभावना है। बता दें, 14 अप्रैल के बाद से झारखंड में लू चलने की संभावना है। झारखंड पहुंची वैक्सीन की दस लाख तेईस हजार डोज। झारखंड में कोरोना टीका की किल्लत दूर हो गई है। बता दें, गुरुवार को भारत बायोटेक कंपनी की कोवैक्सीन की दो लाख डोज मिलने के बाद शुक्रवार को सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड की भी दस लाख तेईस हजार आठ सौ डोज झारखंड पहुंच गई। शुक्रवार को सुबह रांची एयरपोर्ट पर खेप पहुंचने के बाद सभी टीके सीधे नामकुम स्थित वेयर हाउस भेजे गए। वहां से टीके जिलों को डिस्पैच किए गए। मांग के अनुरूप तैयार होगी उपज, किसानों को बाजार भी मुहैया कराएगी सरकार। किसानों की आय में वृद्धि करनी है तो उसे उसकी उपज का वाजिब मूल्य दिलाना होगा और उपज भी बाजार की मांग के अनुरूप तैयार करनी होगी। राज्य सरकार ने इसी अवधारणा को आधार बना बाजार की मांग के अनुरूप उपज तैयार करने और उसके मार्केट लिंकेज की दिशा में पहल की है। फिलहाल इसे पायलट प्रोजेक्ट के तहत कुछ गांवों पर क्लस्टर बनाकर शुरू किया जाएगा। प्रयोग सफल रहने पर इसके दायरे का विस्तार किया जाएगा। गुरुवार को नेपाल हाउस सचिवालय में कृषि मंत्री बादल की अध्यक्षता में हुई बैठक में इस बाबत गंभीरता से चर्चा की गई। हजारीबाग में कोचिंग बंद कराने पहुंची पुलिस, छात्रों का हंगामा। हजारीबाग शहरी क्षेत्र के मटवारी एवं कोर्रा चौक स्थित कोचिंग संस्थानों को बंद कराने पहुंची पुलिस को छात्रों के भारी विरोध का सामना करना पड़ा। कोचिंग संस्थानों को बंद करने के विरोध में करीब 500 छात्रों ने कोर्रा चौक को जाम कर दिया। छात्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर रहे हैं। बता दें, छात्रों का कहना है कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा करीब है, ऐसे में कोचिंग बंद होने से उनकी पढ़ाई प्रभावित होगी। छात्र सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का विरोध कर रहे हैं और कोचिंग संस्थानों को खोलने की मांग कर रहे हैं।
कोरोना के कारण नहीं बंद होगा ट्रेनों का परिचालन, डीआरएम। रांची रेल मंडल से होकर चलने वाली ट्रेनों का परिचालन कोरोना को देखते हुए बंद नहीं होगा। बता दें, ट्रेनें लगातार चलती रहेंगी। अगर मुसाफिरों की भीड़ बढ़ती है तो ट्रेनों में अतिरिक्त कोच लगाए जाएंगे। डीआरएम नीरज ने यह जानकारी संवाददाता सम्मेलन के दौरान दी। डीआरएम ने कहा कि इन दिनों लोगों में यह आशंका है कि कहीं ट्रेन बंद तो नहीं की जा रही, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। बता दें, रांची रेलवे स्टेशन से होकर अभी सत्ताईस जोड़ी ट्रेनें चल रही है। झारखंड के पाँच जिलों में बेड, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर बढ़ाने का निर्देश। झारखंड के पाँच जिलों में कोरोना के बढ़ते मामलों पर प्रभावी नियंत्रण करने को लेकर कवायद तेज कर दी गई है। बता दें, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रभावित पांचों जिलों रांची, धनबाद, बोकारो, जमशेदपुर और दुमका के उपायुक्तों को जांच और टीकाकरण में तेजी लाने का निर्देश दिया है। जानकारी के अनुसार अस्पतालों में बेड की संख्या बढ़ाकर समुचित व्यवस्था के साथ ऑक्सीजन, वेंटिलेटर का अतिरिक्त इंतजाम रखने को कहा गया है। ग्यारह अप्रैल से कार्यस्थल पर भी लगवा सकेंगे टीका। अब राज्य के सार्वजनिक और निजी कार्यस्थलों में भी कोविड के टीकाकरण की अनुमति दे दी है। बता दें, केंद्र सरकार ने ग्यारह अप्रैल से राज्यों में ऐसे कार्यस्थलों पर जहां सौ योग्य लाभार्थी हैं, यह सुविधा लागू करने का निर्देश दिया है। जिसके बाद राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने राज्य के सभी सिविल सर्जनों को ग्यारह अप्रैल से कार्यस्थलों पर टीकाकरण सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। महेंद्र सिंह धोनी को कृषि विभाग ने भेजा प्रस्ताव। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को झारखंड सरकार बड़ी जिम्मेदारी देने जा रही है। बता दें, कृषि विभाग धोनी को ब्रांड एम्बेसडर बनाने की तैयारी में है। कृषि मंत्री ने महेंद्र सिंह धोनी को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाने का निमंत्रण दिया है। उन्होंने कहा कि शहर का बेटा कृषि पर जोर दे रहा है, इससे ज़्यादा खुशी की बात क्या है। झारखंड सरकार के बजट के बाद कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की ओर से पहली विभागीय समीक्षा की गई। झारखंड में उन्नीस सौ पच्चीस नए केस मिले हैं, जो रांची से सात सौ चौवन, बोकारो इकसठ, चतरा उन्नीस, देवघर बावन, धनबाद चौरानवे, दुमका सत्तर, पूर्वी सिंहभूम दो सौ छप्पन, गढ़वा अट्ठाईस, गिरिडीह बारह, गोड्डा पच्चीस, गुमला सैंतीस, हजारीबाग छत्तीस, जामताड़ा पचपन, खूंटी इकसठ, कोडरमा पैंसठ, लातेहार छब्बीस, लोहरदगा पच्चीस, पाकुड़ छब्बीस, पलामू तैंतीस, रामगढ़ चौंसठ, साहिबगंज उनचास, सरायकेला तेरह, सिमडेगा पंद्रह, पश्चिमी सिंहभूम से उनचास मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में सत्रह की मौत हुई है, जो रांची से आठ, चतरा एक, धनबाद दो, पूर्वी सिंहभूम तीन, गुमला एक, पलामू एक, साहिबगंज से एक मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या ग्यारह सौ पचहत्तर है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या दस हज़ार छः सौ चार है। भारत में एक लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ उनतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख अड़सठ हज़ार चार सौ सड़सठ है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या दस लाख चालीस हज़ार नौ सौ तिरानवे है। बता दें कि भारत में सतहत्तर हज़ार एक सौ निन्यानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं और झारखंड में पाँच सौ तिरपन मरीज स्वस्थ हुए हैं।
हफीजुल हसन की जीत रिकॉर्ड मतों से होगी मुख्यमंत्री। झारखंड कांग्रेस के अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव तीन दिवसीय मधुपुर दौरा पर हैं। बता दें, इस क्रम में शुक्रवार को मुख्यमंत्री hemant Soren के साथ उरांव ने कई चुनावी सभाओं में हिस्सा लिया और लोगों से गठबंधन उम्मीदवार को विजयी बनाने की अपील की। मौके पर पूर्व सांसद फुरकान अंसारी भी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री hemant Soren और रामेश्वर उरांव ने कहा कि उपचुनाव वर्ष 2019 के इतिहास को दोहराया जाएगा। इस बार हफीजुल हसन और अधिक रिकॉर्ड मतों से चुनाव जीतेंगे। उत्कर्ष गुप्ता बने रांची के नए एसडीओ। झारखंड सरकार ने शुक्रवार को भारतीय प्रशासनिक सेवा के दो अधिकारियों का तबादला किया है। बता दें, रांची के बुड्डू के अनुमंडल पदाधिकारी उत्कर्ष गुप्ता को स्थानांतरित करते हुए रांची सदर का अनुमंडल पदाधिकारी बनाया गया है। वहीं अनुमंडल पदाधिकारी रांची सदर के पद पर पदस्थापित समीरा एस को बुड्डू का अनुमंडल पदाधिकारी बनाया गया है। उदासीन निजी अस्पतालों से स्वास्थ्य विभाग ने मांगा स्पष्टीकरण। झारखंड में कोविड 19 का इलाज कर रहे निजी अस्पतालों के उदासीन रवैया को स्वास्थ्य विभाग ने गंभीरता से लिया है। बता दें, विभाग ने इन अस्पतालों से स्पष्टीकरण मांगा है। इन अस्पतालों में Ranchi trust hospital, Guru Nanak hospital, health point hospital और Alam hospital and research centre शामिल हैं। उल्लेखनीय है कि झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में गुरुवार को कोविड नाइन्टीन का उपचार कर रहे सभी निजी अस्पतालों की बैठक बुलाई थी। कोरोना काल में स्कूलों और कॉलेजों के बंद होने पर जताई चिंता। Private schools and children's welfare association के प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने कहा कि कोरोना काल में सबसे पहला प्रहार स्कूलों और कॉलेजों पर ही क्यों होता है। उन्होंने कहा कि स्कूलों के खिलाफ अलग से माहौल तैयार किया जा रहा है, जो चिंता का विषय है। दुबे ने शुक्रवार को कहा कि झारखंड का एजुकेशन सेक्टर बंदी की मार झेल कर तबाही के कगार पर है। school college कोचिंग संस्थान सबसे पहले बंद कर दिए जाते हैं। रांची सहित धनबाद, जमशेदपुर, हजारीबाग, पलामू, देवघर, बोकारो, संथाल परगना जैसे शहरों के निजी शिक्षण संस्थानों में सन्नाटा पसरा हुआ है। रांची सदर अस्पताल का ओपीडी सेवा बंद। रांची में कोरोना का संक्रमण लगातार तेजी से बढ़ रहा है। शुक्रवार को सदर अस्पताल के सात डॉक्टर और कोविड जांच करने वाले पाँच कर्मचारी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। सभी कर्मचारियों का जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद ओपीडी सेवा को बंद कर दी गई है। फिलहाल सदर अस्पताल के कर्मचारियों को कोविड नाइन्टीन जांच की जा रही है, जिससे यह पता चल सके कि कितने लोग संक्रमण के शिकार हुए हैं। झारखंड हाईकोर्ट ने युद्ध से की कोरोना की तुलना। झारखंड हाईकोर्ट ने रांची के रिम्स में सीटी स्कैन मशीन सहित अन्य मेडिकल उपकरणों की कमी को लेकर स्वतः संज्ञान से दायर याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान कोरोना जांच में हो रहे विलंब पर कड़ी नाराजगी जताई। खंडपीठ ने कहा कि कोरोना महामारी युद्ध जैसी स्थिति है, मंत्री हो या कोई और, अभी कोई आराम नहीं कर सकता।
दिल्ली में रेस्क्यू की गई नाबालिग मामले में मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड पुलिस को दिल्ली महिला आयोग से संपर्क करने का निर्देश दिया है ताकि दिल्ली के करोल बाग से रेस्क्यू की गई झारखंड की नाबालिग बच्ची की सकुशल वापसी हो सके। उन्होंने पीड़िता के पुनर्वास के लिए संबंधित विभाग के साथ समन्वय स्थापित कर उचित कार्रवाई करते हुए सूचित करने को कहा है। लालू यादव। बिहार के पूर्व सीएम व राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की जमानत पर शुक्रवार को झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान सीबीआई ने जवाब दायर करने के लिए अदालत से वक्त मांगा। इसे अदालत ने स्वीकार कर लिया। बता दें, अब 16 अप्रैल को दुमका कोषागार से अवैध निकासी से जुड़े चारा घोटाले में सुनवाई होगी। आपको बता दें कि गंभीर बीमारियों से ग्रस्त लालू प्रसाद यादव का इलाज दिल्ली के एम्स में चल रहा है। इससे पहले वे रांची के रिम्स में इलाजरत थे। सचिवालय में कोरोना विस्फोट। कोरोना पर नियंत्रण के लिए 12 सीनियर आईएएस जिलों के नोडल पदाधिकारी बनाए गए हैं। बता दें, ये अफसर कोरोना जांच, मरीजों के इलाज, कोरोना टीकाकरण आदि की निगरानी करेंगे। स्वास्थ्य विभाग तथा आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी दिशा निर्देश का अनुपालन कराएंगे। राज्य सरकार ने कोरोना पर नियंत्रण के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा के एक दर्जन पदाधिकारियों को बड़ी जिम्मेदारी दी है। इनमें प्रधान सचिव तथा सचिव रैंक के पदाधिकारी शामिल हैं। इन्हें कोरोना पर नियंत्रण के लिए जिलों का नोडल पदाधिकारी भी बनाया गया है। ये सभी कोरोना जांच, मरीजों के इलाज, टीकाकरण आदि पर आवंटित जिलों में निगरानी रखेंगे। आमने सामने हुई रांची और दुमका। झारखंड में तेजी से बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में उप राजधानी दुमका सीधे राजधानी रांची को टक्कर दे रही है। बता दें, पिछले एक सप्ताह के आंकड़े बताते हैं कि रांची में कोरोना वायरस की संक्रमण दर लगभग तेरह फीसदी रही, तो वहीं दुमका में यह दर ग्यारह प्रतिशत रही। इसका मतलब यह है कि सौ लोगों की जांच में रांची में तेरह लोग संक्रमित मिले और वहीं संक्रमण में दूसरे स्थान पर दुमका है, जहां सौ लोगों की जांच में ग्यारह कोरोना संक्रमित पाए गए। ऐसे में स्पष्ट है कि कोरोना वायरस के संक्रमण दर में दुमका रांची को टक्कर दे रही है। रांची से हटिया के लिए भी पिंक बस सेवा शुरू। रांची नगर निगम के सबसे अंतिम क्षेत्र हटिया तुपुदाना क्षेत्र से शुक्रवार को विशेष रूप से महिलाओं के लिए पिंक बस सेवा शुरू हो गई है। बता दें, वार्ड बावन के पार्षद निरंजन कुमार ने हटिया स्थित पार्षद कार्यालय से हरी झंडी दिखाकर पिंक बस को रवाना किया। निरंजन कुमार ने बताया कि इस क्षेत्र से महिलाओं को रांची आने जाने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। रांची में मेगा रक्तदान शिविर दस को। कोरोना संक्रमण काल में रांची के ब्लड बैंक में रक्त की भारी कमी है, इससे मरीजों का इलाज बाधित हो रहा है। ऐसे में प्रन्यास एवं रांची नगर निगम द्वारा दर्जनों संगठनों के सहयोग से शहरों में 10 अप्रैल को आर्टरी हाउस में मेगा रक्तदान शिविर का आयोजन किया जा रहा है। राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स में गुरुवार तक केवल एक सौ इकतालीस यूनिट रक्त था।
मधुपुर चुनाव, बाहर से शिकारी आए हैं लेकिन खाली हाथ जाएंगे मुख्यमंत्री। मधुपुर उपचुनाव के मद्देनजर मुख्यमंत्री hemant Soren ने शुक्रवार को मार्गोमुंडा प्रखंड के थाना मैदान में सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि अभी बाहर से कई शिकारी लोग शिकार करने आए हैं, परंतु उनको पता नहीं है कि सब खाली वापस चले जाएंगे। खैर, लोकतंत्र का पर्व है, किसी को मना नहीं किया जा सकता। अब जनता को किसी प्रकार का लोभ देकर वोट नहीं ले पाएंगे। बोकारो प्रशासन अलर्ट। राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए बोकारो जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। वहीं कई जगहों पर सघन मास्क चेकिंग अभियान चलाया गया। सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का अनुपालन नहीं करने वालों के खिलाफ जिला प्रशासन द्वारा अब सख्ती भी बरती जा रही है तथा जो वाहन चालक वाहन चलाते समय मास्क नहीं पहने हुए हैं उनसे जुर्माना भी वसूला जा रहा है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.